नमस्कार, पायस अयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर इंद्रजीत कौर। तो आज के कार्यक्रम में हम एक ऐसे विषय में बात करने जा रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा विषय है जिसके बारे में लोग शिकायत बहुत करते हैं और इसके ऊपर ये जो ये आज का विषय ऐसा होने वाला है कि इसके ऊपर चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। आज के इस अंक में हम बात करेंगे कि बच्चों को शिष्टाचार किस तरह से दिया जाए, बच्चों को किस तरह से ग्रोथ किया जाए, बच्चों की ग्रोथ को किसके ऊपर उस उसके ऊपर काम कैसे किया जाए। तो आज इसी के बारे में हम बात करेंगे और मैम से विस्तार में इसके बारे में जानकारी लेंगे। जी मैम।
अम, यहाँ पे ना अ, यहाँ पे मैं कीर्ति ये बोलूँगी कि हमें बच्चों की वहीं से शुरू कर देनी चाहिए स- अ, शिक्षा जब वो बॉर्न होते हैं, क्योंकि बच्चे इतने इंटेलिजेंट होते हैं ना कि हम लोग अगर ये वेट करते रहते हैं कि वो छोटा है और छोटा है, इसको थोड़ा बड़ा होने दो, तो उतनी देर में टाइम निकल जाता है।
जी।
और वो इतने स्मार्ट होते हैं कि आप उनको पहले दिन से जो चीज़ें सिखाओगे वो स- सीखनी शुरू कर देते हैं।
जी। हम्म।
अभी आज की डेट में अ, अ, अपना जो मीडिया है वो इतना ज़्यादा वास्ट हो गया है ना, तो आप देखोगे छोटे-छोटे बच्चों के वीडियोस कितने अच्छे-अच्छे आते हैं।
हम्म। हम्म।
It means उनको इतनी अकल है, उतनी उतनी समझ है कि वो हर चीज़ को ग्रेस्प कर लेते हैं।
हम्म।
उनको जिम्नास्ट सिखाते हैं तो जिम्नास्ट सीख जाते हैं, उनको डांस सिखाते हैं तो डांस सीख जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उनको आप छोटे से छोटे भी जो भी चीज़ें आप सिखानी शुरू करोगे वो सारी चीज़ें उनको समझनी शुरू हो जाते हैं।
हम्म।
इसमें मतलब कोई दो राय नहीं है। मैंने देखा है कि उनको जो चीज़ें आप शु- शुरू में सिखा दोगे वही उनके पूरी उम्र काम आने वाली हैं।
हम्म। जी बिल्कुल, इस तरह से कहा भी जाता है कि बच्चे जो होते हैं वो कच्चा घड़ा होते हैं और उनको जिस तरह से हम आकार दे दें वो वही आकार ले लेते हैं। तो अगर बच्चों को बचपन से ही ऐसी शिक्षा दी जाए ताकि वो बड़े होकर एक अच्छे राष्ट्र का निर्माण करें, एक अच्छे समाज का निर्माण करें।
बिल्कुल निर्माण करेंगे।
और इसी के साथ एक ज़रूरी सूचना सभी दर्शकों के लिए ये है कि जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं, आप हमारे इस कार्यक्रम के साथ जुड़ सकते हैं। नंबर टीवी स्क्रीन पर आपके फ्लैश हो रहे हैं, इन नंबरों के द्वारा आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट से अपने प्रश्न आप रख सकते हैं, अपने बच्चों के लिए जितनी भी आपको समस्याएं सामने आ रही हैं वो समस्याएं आप सामने रख सकते हैं। और इसी के साथ हम बात कर रहे थे बच्चों की अपब्रिंगिंग को लेकर के कि किस तरह से बचपन से ही वो शिक्षा देनी शुरू कर देनी चाहिए।
हाँ।
जी मैम।
अदरवाइज ऑल्सो यहाँ पे हम मैं ये बोलूँगी कि अगर हम उससे और पीछे चले जाते हैं, ये तो बच्चा पैदा हो गया उसके बाद हमने क्या करना, अदरवाइज हम लोग जो टीच करते हैं वो हम उससे पहले के करते हैं कि जब बच्चा पैदा भी नहीं हुआ तब आप उस उसके लिए जो थिंकिंग रखोगे और उस उस थिंकिंग को लेके जब आप कंसीव करते हो, गर्भाधान करते हो, तो जो वो वैल्यूज़ आप चाहते हो तो वैसा ही आपको बच्चा प्राप्त होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि पहले ज़माने में भी ऋषि मुनि जो है वो तथास्तु बोल देते हैं और जो आपके मन में भाव भाव थे, जिसने भी अगर स, लोगों ने, हम उसको माइथोलॉजी बोलते हैं, बट ये चीज़ें हमें ही ट्रेनिंग देने के लिए हैं कि हाँ अगर आप ऐसा सोचोगे तो वैसे ही बेबीज़ होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो आज की डेट में भी आप देखोगे कि बच्चे अगर पेरेंट्स ने कोई भाव लेके कि हमारा बच्चा ऐसा होना चाहिए या उसको ऐसी उपलब्धि उसको होनी चाहिए, तो वैसे बच्चे आज की डेट में भी हम लोग वो, बट वो प्लानिंग से आते हैं।
हम्म।
वो किसी चीज़ का नियोजन जब हम लोग कहते हैं कि कोई प्लान करते हैं तब वो बेबीज आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अदरवाइज जो आज की डेट में क्या हो रहा है यहाँ पे आ, मैं ये कोई कंप्लेंट नहीं कर रही हूँ, बट वो हमें अपेरेंट हो रहे हैं सारी चीज़ें, है ना, कि पेरेंट्स के लिए आज की डेट में अगर बेबी है तो ठीक है, हो गया, जब भी कंसीव हुआ हो गया, तो उसमें हम लोग बहुत ज़्यादा मतलब उस पर अटेंशन नहीं देते।
हम्म। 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 हम्म।
अब जब पेरेंट्स को दिक्कत आ रही है कंसेप्शन में, तब वो उस तरफ थोड़ा-थोड़ा सोचना शुरू हो गए। तो नहीं तो ये जो कंसेप्शन है, मतलब वो कई बार पेरेंट्स को देखते हुए कि हाँ जी हमें पता ही नहीं चला कब कंसीव हो गया, तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें हम लोग जब बच्चे के उसमें जाते हैं, हम लोग डिटेल में जाते हैं कि ये बच्चा ज़िद्दी क्यों है, ये माँ बाप की बात क्यों नहीं मानता है, तो ये बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं कि भाई जब ये पैदा हुआ था तो घर में रौनक नहीं थी, पेरेंट्स ने रौनक लाने के लिए <laughs> बेबी प्लान किया, तो वो बहुत सारी चीज़ें हमें नोटिस करने को मिलती हैं कि इसकी बर्थ से पहले, है ना, कई बार होता है कि वो कहते हैं कि दो बच्चे थे हमारे, ये तीसरा ज़बरदस्ती आ गया।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
वो ज़बरदस्ती वाला जो बच्चा होता है ना, वो आप सोच भी नहीं सकते वो कितना उद्यम मचाता है उनके घर में आके।
जी।
<laughs> तो ये मैं यहाँ पे इसलिए कहती हूँ कि आप जिस, हम लोग यहाँ पे ये एग्जाम्पल भी देखिए, हम लोग कोई वेडिंग है, है ना, कोई हम लोग किसी का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, हम उसके लिए कितनी देर पहले से प्लानिंग करते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे तो मैं ये कहती हूँ, ये हमने एक प्राणी को लेके आना इस संसार में, तो उसके लिए क्यों नहीं प्लानिंग करते हम लोग।
हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म।
उसके लिए पहले खुद को, माइंड को हम लोग क्लीन करें, हमारी बॉडी को क्लीन करें, उसके बाद हम जो बच्चा हम लोग लेके आएंगे इस सृष्टि में, वो बच्चा वाकई ही मतलब कस्टमाइज, I call that, ये कस्टमाइज है बच्चा।
हम्म। हम्म। जी, यहाँ पर आपने जिक्र किया कि मतलब एक प्राणी को एक ज़िंदगी देनी होती है, माँ को एक नई ज़िंदगी को इस धरती पर लेकर आना होता है, और यहाँ पर आपने जिक्र किया कि माइंड को क्लीन किया जाए, बॉडी को क्लीन किया जाए, तो इसके बारे में क्या आप विस्तार से बता सकते हैं हमारे दर्शकों को?
<laughs> माइंड को क्लीन किया जाए, बॉडी को क्लीन किया जाए। हाँ, यहाँ पे हम लोग ये बोलते हैं पेरेंट्स को, मैं जैसे जो हम लोग गर्भाधान, हम उसको पूरा प्रोसेस ही गर्भाधान प्रोसेस कहते हैं।
हम्म।
वहाँ पे हम लोग पेरेंट्स को गाइड करते हैं कि उनके पहले तो दोष देखते हैं कि उनकी प्रकृति कैसी है, फिर उनके बॉडी में बहुत ज़्यादा गुस्सा तो नहीं है, उनको दोषों को सम करते हैं, माइंड उनका स्टेबल करते हैं, क्योंकि आज की डेट में पेरेंट्स भी इसी दौर में रह रहे हैं ना, वो इतना फास्ट हो रहा सारी चीज़ें, तो वहाँ पे जब वो काम हो जाते हैं और हस्बैंड वाइफ की कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती, हाइपरटेंशन है, एंग्जायटी है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं रहती, तब वो जाके जो प्लान करते हैं बच्चे, जब वो कंसीव करते हैं, तो वो बच्चे वाकई ही मैं बोलूँगी कि वो हंड्रेड परसेंट कंसिडरेट बेबी, जो बच्चे माँ बाप की सुनते हैं और उनकी आज्ञा का पालन करते हैं, तो ऐसे बेबीज आते हैं।
हम्म। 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 जी। जी।
आज की डेट में यहाँ पे मैं ये ज़रूर बोलना चाहूँगी कीर्ति, पहले हम ये जो ओल्ड एज हमारे जो इतने आश्रम खुल रहे हैं ओल्ड एज के लिए, हमारे इंडिया की ये वो नहीं है, है ना, हमारे इंडिया के परंपरा नहीं है, है ना, क्योंकि ये हमारे इंडिया में क्यों आ रहा है, क्योंकि इंडिया में भी वही कल्चर आ रहा है जो हम लोग, हाँ, बाहर का लोग हाँ, पाश्चात्य उसको अडॉप्ट कर रहे हैं।
परंपरा नहीं। जी। हम्म। वही कल्चर पश्चिमी संस्कृति को हम अडॉप्ट करते जा रहे हैं।
वहाँ पे क्या होता है ना, उसमें भी हमारे दोषों का वो आ जाता है कि जब हम लोग अकेले रहना शुरू कर देते हैं तो वात का प्रकोप होता है, वात का होता है तो वहाँ पे एंग्जाइटी वगैरह इतनी सारी चीज़ें होती हैं।
जी।
तो हमने देखा है कि वहाँ पे हम लोग कहते हैं कि जो जितने भी ये एरियाज़ हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे साइकेट्री की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा क्यों है, because वो लोग अकेले रहते हैं और ख़ुद के साथ ही घुलते रहते हैं, है ना।
जी। हम्म। हम्म।
तो वहाँ यहाँ पे है हम कंबाइंड फैमिली में रहते हैं और यहाँ पे कॉम्बिनेशन जैसा कि हमारा कफ का वो है, है ना, गुण है, तो वो बाइंडिंग रखता है आपकी और बॉडी में स्थिरता लेके आता है।
हम्म। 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 हम्म।
जब आप अकेले होते हो तो एंग्जाइटी वगैरह होती है, वात की प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म।
तो इसीलिए इन वैल्यूज़ की इसलिए महत्वता इतनी है ज़्यादा है, क्योंकि वो आपको फैमिली को कंबाइन करके रखने का काम करते हैं।
जी।
और ये इसमें मैं बोलूँगी कि थोड़ा सा पेरेंट्स का भी योगदान है, क्योंकि वो बच्चों को वही करने देते हैं जो बच्चा चाहता है।
योगदान है।
बच्चे ऐसे नहीं पैदा होते।
हम्म।
जब बच्चे पैदा होते हैं, जब हम उनको let go करते रहेंगे, कोई बात नहीं, अभी ये छोटा है, अभी इसकी उम्र नहीं है सिखाने की, जब उसको वो आदत पड़ जाती है, फिर उसको वो आदत, उसको पता है कि ये मैं ऐसे जिद करूंगा, ऐसे नहीं तो ऐसे जिद करूंगा तो मेरी ये आ, आ, मेरी बात पूरी हो जाए।
हम्म। हम्म। लेकिन डॉक्टर इंद्रजीत कौर, आज देखा भी ये जा रहा है कि पहले जिस तरह से नाइन्टीज़ की अगर हम बात करें तो उस वक्त जो बच्चों को रखा जाता था तो बहुत ज़्यादा सख्ताई के साथ रखा जाता था, यहाँ तक कि मारपीट भी हो जाती थी।
हम्म
लेकिन आजकल के जो म...
वो ज़रूरी भी है थोड़ी थोड़ी।
जी जी, लेकिन आजकल की मदर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा केयरिंग होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हद से ज़्यादा केयरिंग होना और बच्चों को हर कुछ करने देना तो ये कहीं ना कहीं गलत है।
ये देखो, ये बच्चों के लिए भी और मद पेरेंट्स के लिए भी, दोनों के लिए दुखदाई हो जाता है जब बच्चे बड़े हो जाते हैं।
जी।
जब बच्चों को हम इतना पैम्पर कर रख करके रखते हैं, जब तक पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स उसको प्रोटेक्ट कर लेंगे, बट उसको अल्टीमेटली तो सोसाइटी में जाना है ना, तो सोसाइटी के लिए हमें उसको तैयार करना है, ना कि उसको घर के लिए तैयार करना है हमने।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी। तो यहाँ पे मैं एक प्रश्न ये पूछना चाहूँगी कि इन सब चीज़ों से बच्चे के व्यवहार में तो परिवर्तन आता ही है, तो क्या स्वास्थ्य में भी ऐसा परिवर्तन देखने को मिलता है?
बिल्कुल, बच्चे को अगर आप थोड़ा-सा इंडिपेंडेंट रहने देते हो, बच्चे को थोड़ा-सा ये अवेयरनेस कर देते हो कि अगर ठीक है, आजकल मैं देखती हूँ माँ प्लेट ले लेके पीछे-पीछे घूमती रहती है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
ऐसा क्या है, बच्चे को जब भूख लगेगी वो खाना खाएगा।
हुँ।
ऐसा नहीं है कि वो ब भूखा रहेगा, कोई भी इंसान भूखा नहीं रह सकता। वो चाहे बच्चा है, चाहे बड़ा है।
हुँ, हुँ। हुँ।
अगर कोई गुस्सा होता भी है तो वो एक दिन गुस्सा होगा, ठीक है?
हुँ, हुँ, हुँ।
दूसरे दिन उसको भूख लगेगी, वो अपने आप खाएगा।
जी।
तो ये जो नेचर है, ये जो पेरेंट्स नेचर डेवलप करते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से।
हुँ। हुँ।
बच्चों को थोड़ा-सा स्ट्रिक्ट रहने देना चाहिए, उनके टाइमिंग हमें उनको डिसिप्लिन में रह रिक- रखना चाहिए।
हुँ।
Pampering is okay but discipline बहुत ज़रूरी है क्योंकि लाइफ इतनी ज़्यादा सीधी नहीं है जितना माँ का या बाप का घर है।
जी।
उनको अल्टीमेटली सोसाइटी में आना है, फिर वो मैंने बच्चे देखा कि आ- आके सोसाइटी में वो उनको एडजस्ट नहीं हो पाते।
हुँ। नहीं हो पाते हैं।
बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं मेरे सामने कि बच्चों को काउंटिंग तक भी नहीं आती।
हुँ।
इतने बड़े हो गए लाइक 40 ईयर 45 तक भी आके उनको 1-2 रुपए गिनने भी नहीं आते इतनी ऐसे इतनी ज़्यादा जब आप लड़ ये बहुत ज़्यादा समस्या है।
हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, ये एक बड़ी समस्या देखी जाती है और प्लस इसे एक मॉडर्नाइज़ेशन का रूप दिया गया है कि अगर उनको जैसे नवासी नहीं पता कितना होता है या फिर 79 नहीं पता कितना होता है, तो ये एक मॉडर्नाइज़ेशन का इसे नाम दिया गया है कि हमें 79 पता है, हमें 89 पता है।
हाँ। 89 पता है। हाँ, बट वो वो चीज़ें होनी चाहिए ना जब आप एक हिंदू राष्ट्र में रह रहे हैं तो आपको इन सारी चीज़ों का पता होना चाहिए।
जी। जी। हुँ।
इसमें कोई बहुत ज़्यादा वेस्टर्नाइज़ेशन नहीं है कि जो आप बोलोगे कि मुझे 79 पता है। It's okay to न न मतलब अगर आपको एक बार नहीं पता, दो बार नहीं पता बट हमेशा ही आप बोलो कि नहीं जी मुझे तो 7 9 बताइए कि क्या होते हैं, मैं तो तब समझ पाऊँगा।
हुँ।
So this is not done है ना?
hmm, hmm. हुँ।
तो ये सारी चीज़ें हैं, तो यहाँ पे मैं ये बताती हूँ कि बच्चों को आपको शुरू से ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको एक दे देनी चाहिए।
हुँ। हुँ।
उनको मॉरल वैल्यूज़ बतानी चाहिए, उनको ये बताना चाहिए कि ये दादा-दादी हैं, हमें इनकी रिस्पेक्ट करनी है, उनको पैरों को छूना, ये हमारी एक संस्कृति है, तो उनको ये चीज़ें ज़रूर सिखानी चाहिए, उनको ये बताना है कि हमारा
जी। हुँ। जी, बिल्कुल। लेकिन कहीं न कहीं देखते ये जा रहे हैं कि जिस तरह से आगे फैमिली बढ़ती जाती है, तो फैमिली बढ़ती भी जाती है। मतलब अगर आगे 2 बच्चे हो गए, तो पिछले जो बुज़ुर्ग हैं, कहीं न कहीं उन्हें काट दिया जाता है, उन्हें परिवार से अलग कर दिया जाता है।
वो अ, आज की डेट में थोड़ा-सा फ़ैशन हो गया है ना, तो वो म अ, उसके लिए मतलब देखो ना एबीसी से ही मैं बोलूँगी कि हर चीज़ की ज़िम्मेदारी फिर वहीं से शुरू हो जाती है।
हुँ। जी, जी।
अब अगर घर में अ, गुजराती फैमिलीज़ मैंने देखा है वो अभी तक भी कंबाइंड रहती है।
हुँ।
वहाँ पे आप देखो कि वो एक जो ब बुज़ुर्ग है उसी की डोमिनेंस रहती है।
हुँ। जी।
अगर उसकी डोमिनेंस रहती है तो सबसे अच्छे आप देखोगे बिज़नेस में और ये जो अ, हैं वो फैमिली सबसे टॉप में रहती हैं।
वो गुजरात
वहाँ पे ये सारी चीज़ें मैटर करती है क्योंकि वहाँ पे ब्लेसिंग्स हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
जितना आप बड़ों बूढ़ों की आप रिस्पेक्ट करते हो, आप उतना प्रॉस्पर करते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हुँ।
इसमें ह हर चीज़ का एक मैं बोलूँगी कि कॉम्बिनेशन होता है, वो चाहे एस्ट्रोलॉजिकल कॉन्सेप्ट देख लो या अदरवाइज़ आल्सो मॉरल वैल्यूज़ को ही लगा लेते हैं, तो वो हर चीज़ की इम्पोर्टेंस रहती ही रहती है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो बच्चों को हेल्दी रखिए।
हुँ। जिस तरह से गुजरात की आपने बात करी तो हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, वो भी गुजरात से और हम देखते रहते हैं कि खबरों में भी किस तरह से वो अपनी माता के अ, चरण छूते हैं, किस तरह से वो हर कार्य से पहले अपनी माता को याद करते हैं और लगातार हम पिक्चर्स में भी दिखा रहे हैं, एक पिक्चर्स हम लगातार आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि जहाँ पर जो बच्चे हैं वो अपने बुजुर्गों के पैर छू रहे हैं।
हाँ, च माता के कहीं पे भी जाते हैं। याद करते हैं।
तो ऐसे में ये प्रश्न आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि इस पिक्चर के पीछे क्या मतलब प्रेरणा ली गई है इसके द्वारा?
अ, ये सारी चीज़ें मैं इसमें अ, ये जो हम लोग ये दिखा रहे हैं ना, और ये this is साष्टांग प्रणाम हम लोग इसको बोलते हैं कि आपने पूरा उनके पैरों के ऊपर आप जब अ, अपना सिर रखते हैं और वो जो दूसरा जिससे आप आशीर्वाद लेते हैं वो जब आपके सिर पे हाथ रख देता है, it becomes a circle, you know, energy transfer होती है यहाँ पे।
जी। जी। हम्म।
इसका साइंटिफिक रीज़न है कि वो जो बुजुर्ग हैं, जैसे ये गुरुजी हैं, उसके गुरुजी हैं, उसके ऊपर हाथ रखेंगे तो it creates a circle, एक पूरा एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन का सर्कल बन जाता है।
जी। जी। हम्म। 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 हम्म।
उसमें उस इंसान की जितनी पॉजिटिविटी है वो आप में ट्रांसफ़र हो जाती है और आप उतने ही गुणी होते रहते हो जितना आप लोग पहले देखोगे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आप हमेशा सुबह उठ के साष्टांग प्रणाम आप लोग कर, पहले लोग करते थे अपने गुरु को, माता पिता को भी।
हम्म। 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 हम्म।
माता को प्रणाम करने से आपका कोई भी चंद्र से रिलेटेड कोई भी दोष है यहाँ पे, कि मैं बताऊँ, वो सारे ख़त्म हो जाते हैं।
जी। हम्म।
और अगर आप फादर को ऐसे माथा टेकते हैं, प्रणाम करते हैं, तो आपको सूर्य से रिलेटेड आपके सारे दोष खत्म हो जाते हैं।
जी।
तो माता पिता की, हाँ।
जी, तो कहीं न कहीं ये सब बातें हैं, ये जो हमारे दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं, ये कहीं न कहीं भूलते जा रहे हैं कि अपने माता-पिता के चरणों को स्पर्श करें और यहाँ पर सिर्फ़ स्पर्श करना ही एक अच्छी बात तो है, लेकिन इसके साथ आपको फ़ायदा भी होगा।
हाँ।
अगर आप अपनी माता के पैर छुएँगे तो आपने बोला कि चंद्र का आपको जो है जितनी भी जी।
इस हाँ, मनी रिलेटेड अगर उनको माता से ये समझ नहीं आता तो जितने भी मनी के इश्यूज हैं वो सारे माँ से रिलेटेड हैं।
हाँ। तो कहीं न कहीं हम इस चीज़ को इस तरह से भी ले सकते हैं, अगर हम अपने सेल सेल्फिशनेस के लिए जी।
हाँ, इस सेल्फिश होके भी अगर करते हो तब भी आपको बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे मैं बोलूँ, हाँ,
जी, तो कहीं न कहीं एक सर्कल बन जाता है पूरा, आप अगर साष्टांग प प्रणाम करते हैं और उसके बाद वो आशीर्वाद देते हैं, तो ये पूरा एक साइंटिफिक रीज़न है, ये एक परंपरा के तौर पर नहीं किया जाता है।
प्रणाम करते हैं, हाँ। हाँ, ये पूरा साइंटिफिक है, इसमें पूरी आपकी मतलब आपकी नेगेटिविटी पेरेंट्स अपनी तरफ ले लेते हैं, है ना, और आपको अपनी पॉजिटिविटी देते हैं।
हुँ। हुँ।
और पेरेंट्स से ऊपर बढ़ के, पेरेंट्स से बढ़ के कोई देवी देवता नहीं होते मेरे हिसाब से।
हुँ। जी।
और सूर्य जो है आपके जितनी भी आपके गवर्नमेंट के काम हैं, सूर्य, अभी यहाँ पे मैं ना छोटा सा मज़ेदार सा एग्जांपल देती हूँ।
हुँ।
यहाँ पे मेरे एक फ्रेंड है, उनकी जॉब में दिक्कत आ रही थी, तो मैंने उनको बोला, मैंने कहा आप ना ऐसे ही करना, तो लाइक बड़े हो जाते हैं तो पेरेंट्स के साथ बहस बसाई भी होती रहती है, है ना।
जी। हुँ। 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 जी। हुँ।
तो उन्होंने उन मैंने कहा आप एक बार ज़रूर करो, आप देखो आपको कितना बेनिफिट इससे होता है कि आपने ऐसे रखना है सिर, आपने उनके जो पंजे हैं, अंगूठे हैं, अंगूठे पे हाथ रखना है और ऐसे पूरा सर्कल बना के अंकल के हाथ अपने सिर पे रखवाने हैं।
हुँ। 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 हुँ।
तो अब अंकल को तो आदत नहीं थी कि मेरा बेटा आके मेरे पैर छुएगा। <laughs> तो जब उन्होंने ऐसे किया, वो डर गए, वो गए क्या हुआ बेटा, क्या हुआ? <laughs> तो हमें क्योंकि बेटे ने कभी पैर नहीं छुए थे।
हुँ।
अब बेटे ने पैर छुए एंड you won't believe Kirti कि उनकी वहीं से पॉजिटिविटी शुरू हो गई एंड कहाँ कहाँ से उनको रिजल्ट मिलने शुरू हो गए।
हुँ। जी।
तो उसके बाद उन्होंने वो नियम बना लिया।
हुँ।
तो ये ऐसे हमारे पेरेंट्स हमारी हेल्प करते हैं कि
और कहीं न कहीं देखा ये भी जाता है कि यहाँ पर रिश्ते भी जो हैं वो सुधरते हैं।
हाँ, आपका कहीं गलती भी होगी और आप जाके माफ़ी माँग लेते हो तो आपकी सारी चीज़ें वो अ, ठीक हो जाती हैं।
हुँ। हुँ, यानी कि रिश्तों को तो मजबूत करता ही है अ, चरणों को स्पर्श करना और वहाँ पर आपको पॉज़िटिविटी भी बहुत ज़्यादा मिलती है और कहीं न कहीं आपकी बिज़नेस से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं या फिर कोई भी स्वास्थ्य से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो आपकी दूर हो जाती हैं।
हाँ, सूर्य से रिलेटेड।
जितने भी आपके रोग होंगे वो दूर हो जाएँगे चरण को स्पर्श करने से।
चरण को स्पर्श करने से।
तो ये एक बहुत अच्छा मैसेज गया है आज के इस कार्यक्रम के द्वारा।
हाँ, और ये बच बच्चों के लिए इसलिए ज़रूरी है, आप बच्चों को ज़रूर बोलो कि ब- सुबह उठते ही मम्मा पापा के दोनों के पैर हाथ आपने ज़रूर लगाने हैं।
हुँ। हुँ।
बच्चों को आप आशीर्वाद देना सीखिए, बच्चों को आप देखेंगे धीरे-धीरे उन्हीं में इतनी ट्रांसफॉर्मेशन आ जाती है।
हुँ।
बच्चों को आप आप बोलोगे अ, बच्चों को थोड़ा शुरू-शुरू में शर्म आती है कि हम लोग ये क्या कर रहे हैं, बट आप उनको आदत डालो कि हाँ बेटा ये मम्मा आपको ब्लेसिंग देगी।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब आप अच्छा उनका क्या अ, इसमें उनसे ऐसे शुरू करवा सकते हैं कि अच्छा आप क्या बनना चाहते हो, तो उसको वैसी ब्लेसिंग दो, ठीक है आप फर्स्ट आओगे, आप ये बनना चाहते हो, आप वो बनोगे।
हुँ। हुँ।
तो बच्चों को ऐसे ऐसे जब आप पॉजिटिव से चीज़ें आप सिखानी शुरू करते हो तो बच्चे ज़रूर सीखते हैं।
हुँ। जी।
और हम लोग अगर साइकोलॉजी में देखते हैं यहाँ पे, तो आप आठ साल तक बच्चे को जो बनाना चाहते हो आप बना लो।
हुँ।
उसके दिमाग में जो अफर्मेशन वी कॉल इट, कि आप उसको दिमाग में जो चीज़ डाल दोगे आठ साल तक वो उसका बेस बन जाएगी, उससे ऊपर आगे आप उससे फिर जो मर्जी करवाते रहो।
जी।
तो आठ साल तक अपने बच्चों को डिसिप्लिन ज़रूर सिखाना है, अपने उसको डिसिप्लिन सिखाना है, उसको मॉरल वैल्यू सिखानी है, बड़ों की रिस्पेक्ट सिखानी है और उनको ये बताना है कि हमें ऐसे ये हमारी जो पीछे से संस्कृति चलती आ रही है उसकी नॉलेज भी उसको ज़रूर देनी है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
और ये जो छोटी-छोटी कहानियाँ आती हैं, जो माइथोलॉजी की कहानियाँ आती हैं, वो उनको ज़रूर सिखाओ।
हुँ।
वो आप
क्योंकि पहले देखा ये जाता था कि दा अ, दादा-दादी, नाना-नानी जो है छोटे-छोटे बच्चों को कहानियाँ सुनाते थे और वहीं से वो बच्चे शिक्षा भी लेते थे।
वही, और मैंने देखा है कि वो आपके घर दिमाग में अभी तक भी बैठी हुई हैं। लाइक मैंने जो सुनी हुई हैं वो मेरे दिमाग में अभी भी बैठी हुई है।
हुँ, जी, बिल्कुल।
अभी भी ये है कि अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो संतोषी माता को याद करो, वो आपके सारे काम कर देंगे, है ना।
हुँ। जी, जी।
और ऐसे ही तीन चार और स्टोरीज हैं कि मतलब आप जो अपना काम आप खुद करते हो, मतलब मैंने अ, चार स्टोरीज हैं जो मेरे दिमाग में बैठी हुई हैं, बचपन में सुनी है अपनी नानी से मैंने, और वो आप देखोगे अपनी आपकी आगे जाके पूरी लाइफ में कितनी ज़्यादा कारगर होती हैं वो।
हुँ। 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 हुँ।
आप अगर आप दिमाग में, क्योंकि ये सबसे बेस्ट टाइम है बच्चों के दिमाग में जो भी आप पॉलिश करना चाहते हो आप उनको इस टाइम पे आप कर लीजिए।
हुँ, हुँ। हुँ।
बस साथ में उनकी सेहत का ध्यान रखिए, वो बहुत जल्दी अच्छा ये सारा कुछ करने से बच्चे जल्दी बीमार भी नहीं होते, क्योंकि पेरेंट्स अपनी पॉजिटिविटी देते रहते हैं उनको। तो जो छोटे बच्चे हैं जो बहुत जल्दी जल्दी बीमार होते हैं, तो उनके लिए भी ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि वो पेरेंट्स उनको गले लगाएँ और दिन में ज़रूर 3-4 बार ऐसे गले लगाएँ पेरेंट्स।
जी। जी, और इसी के साथ हमारे कार्यक्रम के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं नागेंद्र सिंह नेगी हिमाचल से। अपनी समस्या रखिए।
नमस्कार मैडम जी।
नमस्कार जी।
डॉक्टर साहब नमस्कार, नागेंद्र सिंह नेगी बोल रहा हूँ, सरका घाट मंडी हिमाचल से।
नमस्कार जी।
मैडम ये बहुत अच्छा प्रोग्राम आपने ये शुरू किया है, जिसमें से जिसमें कि संस्कृति और संस्कारों के बारे में जो बात आप बातें बता रहे हैं।
Thank you.
प्रश्न तो वैसे बहुत सारे उठ रहे हैं, जिज्ञासा तो बहुत हो रही है, लेकिन असल में जो हमारे जैसे हिमाचल में ही ये संयुक्त परिवार जिस तरह से टूट रहे हैं मैडम, और ये जो हमारा जो संबंध है, भावनात्मक जो संबंध हुआ करता था वो आज व्यावसायिक हो गया जी।
हाँ जी।
और इसकी वजह से ये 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 बहुत बड़ी जो वसुधैव कुटुंबकम की जो हमारी एक परंपरा थी वो टूट रही है।
सही बात है।
इसको दोबारा ढर्रे पे लाने के लिए या जिस तरह से बच्चों के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं रह रहा है, एकल परिवार या न्यूट्रल परिवार जिस तरह से लगातार बढ़ रहे हैं, इसमें मैडम ना सिर्फ बच्चों की बल्कि बुजुर्गों की भी बहुत हालत खराब हो रही है जी। बुजुर्गों को भी कोई देखभाल करने वाला नहीं रह रहा है। तो इसके बारे में थोड़ा सा बुजुर्गों के बारे में भी थोड़ा बोलने की कृपा करें, क्योंकि श्राद्धों में तो दुनिया भर का खर्च करते हैं, लेकिन अंतिम अवस्था में यहाँ तक देखा गया कि अगर दो बेटे हैं तो बाप को एक तरफ कर दिया जाता है, माँ को दूसरी तरफ कर दिया जाता है जी, दूसरा
हम्म।
हम्म।
बेटा संभालता है। तो मतलब जिस वक्त उनको इकट्ठे रहने की जरूरत है उस वक्त भी आ, मतलब उनको जुदा करने की कोशिश की जा रही है जी। तो ये ये बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस प्रोग्राम को शुरू करने के लिए। धन्यवाद, नमस्कार।
ओह thank you ji, thank you very much. आप सही कह रहे हैं नेगी साहब कि ऐसे होता है। यहाँ पे अगर लोग मूवीज़ देखने जाते हैं, मैं यहाँ बोलूँ कि बागवान मूवी में यही सब दिखाया गया था, है ना?
हम्म। हम्म। जी, जी।
और वहाँ पे तो चलो उन, उनका तीन घंटे का वो प्रोग्राम हुआ, ख़त्म हुआ वहाँ पे, है ना?
हम्म।
बट मैं देखती हूँ ये बहुत सारे पेरेंट्स के साथ रियल लाइफ में होता है कि वो बोलता है कि मैं मदर को संभालूंगा, तुम फादर को संभालो, तो वो आप उनको क्यों सज़ा दे रहे हो ना?
रियल लाइफ में भी। जी। हम्म।
आप दोनों को इकट्ठा रख लो, अगर आप पूरा टाइम नहीं रख सकते तो दोनों को रखो, छः महीने छः महीने रखो, ऐसे कर लो।
हम्म। हम्म।
अगर आप नहीं कर, वैसे तो मैंने तो ये देखा है कि जो पेरेंट, जो बच्चे अपने पेरेंट्स की सेवा करते हैं ना, उससे ऊपर कोई चीज़ नहीं है।
हम्म।
ठीक है, थोड़ा सा मैनेज करना होता है आपको, आप उसके लिए अटेंडेंट रख सकते हो, आप सुबह शाम आप उनको देख सकते हो, खुद देख सकते हो सुबह शाम, और इतनी आपको ब्लेसिंग्स उसमें मिलती हैं कि आपके ये सारे खर्चे वैसे ही निकल जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर ऐसे मॉनेटरी उससे भी देखा जाए कि आप,
हम्म। हम्म। इसी के साथ देखा ये भी जाता है कि खबरों में लगातार हम देखते हैं कि एक बहू ने अपनी सास का गला घोंटकर उसे मौत के घाट उतार दिया। बहुत सारी ऐसी खबरें आती हैं जब वो बुजुर्ग उस वक्त उन्हें सेवा की ज़रूरत होती है, जब वो बचपन से आपको पालते हैं, पोसते हैं, आपकी सेवा करते हैं, और एक वक्त ऐसा आता है कि जब उन्हें अपनी सेवा की ज़रूरत होती है तो तब आप उन्हें मार देते हैं।
हाँ।
अगर आप उन्हें गला घोंट कर भी नहीं मारते तो आप उन्हें तिल-तिल करके मारते हैं।
मारते हैं, बिल्कुल मारते हैं।
जी।
और यहाँ पे यही मतलब ये पता नहीं क्यों लोग समझ नहीं पाते इस चीज़ को कि हमने भी उस स्टेज पे जाना है, है ना?
हम्म।
आप देखो इतनी वीडियोस बनती हैं, है ना, वीडियोस आप बना लेते हो, उसको लाइक लाइक भी करते हो, आप उसमें अमल कितना करते हो?
जी। हुँ।
मैं तो ये बोलती हूँ कि बेटर है कि आप बनाओ मत, आप सिर्फ अमल करना शुरू करो।
जी।
आप दुनिया के पेरेंट्स को छोड़ दो, दूसरे के पेरेंट्स आप देखते हो आपको तरस आता है, उस पर लाइक करते हो, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, वैसे नहीं होना चाहिए। आप ये देखो कि आप अपने पेरेंट्स को कितना करते हो ना। आप पेरेंट्स को आप सिर्फ एक इज्जत ही देनी शुरू करो, that is more than enough.
हुँ। हुँ।
वो और तो उनके, मैंने देखा आज की डेट में जितने भी पेरेंट्स हैं उनके सब के पास इतनी अपनी वो आती है, उनके पास इनकम आती है, उनको रिटायरमेंट के बाद जो उनकी लगती है, अम, क्या कहते हैं उसको, पेंशन लगती है, पेंशन लगती है।
हुँ। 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 पेंशन। हुँ।
तो आज की डेट में वो डिपेंडेंट नहीं है आपके, रादर आप उनकी पेंशन में से भी पैसे ले लेते हो।
हुँ। जी।
तो मतलब वो इतना आप उनको तो सिर्फ एक इस टाइम पे आके इमोशंस की ज़रूरत है, ना कि मनी की ज़रूरत है।
बिल्कुल।
दो रोटी उन्होंने खानी है, दो रोटी भी बेचारों से पूरी नहीं खाई जाती, कभी उनका पेट खराब है, कभी उनको कोई दिक्कत है।
जी।
तो यहाँ पे कीर्ति, मैं यहाँ पे एक ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि आज की अभी मैं नेक्स्ट हम जो लेंगे यहाँ पे वो डायबिटिक उसका लेंगे।
जी। हुँ।
तो डायबिटीज़ से रिलेटेड मैंने देखा इतनी पेशेंट्स को प्रॉब्लम है, तो मैं ना सैटरडे की सैटरडे अपने क्लिनिक पे जितने भी डायबिटिक फिट वाले पेशेंट्स हैं मैं उनको फ्री ट्रीट करती हूँ।
हुँ।
तो वो आके कभी, हाँ
जी, तो यहाँ पर एक अच्छा मैसेज आपके द्वारा ये भी जा रहा है कि हर सैटरडे मैम अ, डायबिटिक के जितने भी मरीज़ हैं उनका फ्री इलाज किया जाता है।
हाँ, मैं एड्रेस अपना डायबिटीज़ के पैरों का
और आज हमने बेहद ही एक अच्छे मैसेज के ऊपर हमने बात किया कि अपने माता-पिता की इज़्ज़त करें और बच्चों को भी बचपन से ही अच्छे संस्कार दें।
संस्कार, और बच्चों को डांटना बहुत ज़रूरी है। बच्चों को ये नहीं है कि वो जो करता है वो अच्छा ही कर रहा है, आपने बताना है।
जी। जी। जी, तो कल के कल के कार्यक्रम में हम और विस्तार से चर्चा करेंगे इसी मुद्दे के बारे में, क्योंकि ये मुद्दा ऐसा है इसके ऊपर जितनी चर्चा की जाए कम है।
हाँ, कल सही,
फिलहाल नमस्कार।
thank you.